LIVING BY SELF DISCIPLINE, आत्मनियंत्रण में जीना, ये के द्वारा जीना। पहली पॉइंट इसमें आप लिखे, आत्मनियंत्रण से नेतृत्व की शक्ति। आत्मनियंत्रण से नेतृत्व की शक्ति। पौलुस ने पहला कुरिन्थियों उसका नौ अध्याय सत्ताईस में लिखा है, मैं अपने शरीर को कठोरता से प्रशिक्षित करता हूं ताकि दूसरों को प्रचार करने के बाद मैं स्वयं अयोग्य न ठहरूं। आत्मनियंत्रण ही हमें सक्षम बनाता है कि हम न केवल दूसरों का मार्गदर्शन करें, कर सकें, बल्कि स्वयं भी ईश्वरीय उद्देश्यों को पूरा कर सकें। एक सच्चा सेवक या अगुआ वह है जो स्वयं को नियंत्रित करता है और दूसरों को प्रेरित करता है। तो पहली पॉइंट क्या है? आत्मनियंत्रण से नेतृत्व की शक्ति या आत्म, आत्मनियंत्रण से अगुआ, अगुवाई की शक्ति प्राप्त करना। ठीक है, दूसरा पॉइंट लिख दिया, फर्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट है कठिन परिश्रम की आवश्यकता। कठिन परिश्रम की आवश्यकता। दूसरा तिमुथियुस उसका दो का पाँच में कहा गया है, कोई भी सैनिक यदि युद्ध के लिए खुद को बंधन में डालता है तो उसे अपने सैनिक के कर्तव्यों को निभाने की अपेक्षा होती है। जैसे एक सैनिक अपने कर्तव्यों को निभाने के लिए कठोर प्रशिक्षण करता है, वैसे ही हमें भी ईश्वरीय कार्य में समर्पण और परिश्रम की आवश्यकता होती है। बिना कठिन परिश्रम के हम अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकते। तो दूसरा पॉइंट है कठिन परिश्रम की आवश्यकता। लिख दिया। नेक्स्ट पॉइंट है तीसरा, किसान की तरह मेहनत करना। दो, किसान की तरह मेहनत करना। दूसरा तिमुथियुस उसका दो अध्याय उसका छह में लिखा है, किसान को सबसे पहले फसल का हिस्सा मिलना चाहिए। किसान की तरह हमें भी अपने काम में परिश्रम और धैर्य दिखाना चाहिए। आत्मनियंत्रण और निरंतर प्रयास में बिना किसी भी उद्देश्य को प्राप्त करना कठिन है। किसान की तरह मेहनत करना। अगला पॉइंट है संसारिक सुखों से परहेज। संसारिक सुखों से परहेज। पहला पतरस उसका एक के आठ में कहा गया है, तुम्हारा विश्वास आनंद और महिमा से भरा हो जो शब्दों से व्यक्त नहीं किया जा सकता। हमें संसारिक सुखों और विलासित से, या संसार के सुख और अभिलाषाओं से परहेज करना चाहिए ताकि हम ईश्वर उद्देश्य और आत्मिक संतोष की ओर आगे हो सकें। आत्मनियंत्रण हमें अधिक महत्वपूर्ण आत्मिक लक्षण की ओर ध्यान केंद्रित करने में मदद करता है। संसारिक सुखों से परहेज। अगला पॉइंट है, पांचवा पॉइंट है व्यक्तिगत विकास और आत्मनियंत्रण। व्यक्तिगत विकास और आत्मनियंत्रण। रोमियो उसका पंद्रह अध्याय तीन में कहा गया है, मसीह ने स्वयं को भी प्रसन्न नहीं किया, जैसे मसीह ने अपने स्वार्थों को त्याग कर मानवता की भलाई के लिए काम किए। हमें भी अपने आत्मनियंत्रण के माध्यम से अपने व्यक्तिगत विकास और दूसरों की भलाई पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। आत्मनियंत्रण हमें खुद से अधिक ईश्वरीय कार्यों की ओर आगे बढ़ने या अग्रसर होने में सक्षम बनाता है। व्यक्तिगत विकास और आत्म नियंत्रण।